जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप सब। न्यू लाइट चैनल पे आप सभी का स्वागत है। और फार्मूला सीरीज में, फिजिक्स के फार्मूला सीरीज में आप सभी का आ, स्वागत है। और <clears throat> सेशन स्टार्ट करने से पहले सिंह सर का एक मिशन है कि अब पढ़ने का अधिकार सबको, डॉक्टर बनने का अधिकार सबको। और <clears throat> ये फार्मूला सीरीज बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा आपके लिए, तो आप लोग इसको ज़रूर देखा करिए। बहुत कम समय में आपको वो कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा जिससे क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का कॉन्सेप्ट। फार्मूला है 72, 72 नंबर फार्मूला हम लोग यूज कर रहे हैं और काफ़ी इस पे आपको क्वेश्चन मिल चुके हैं। तो क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, पहला तो कॉन्सेप्ट क्या है, लॉ ऑफ कैलोरीमेट्री। कैलोरीमेट्री में इससे हम लोग देखते हैं कि एक हॉट बॉडी होता है जिसका टेम्परेचर ज़्यादा होगा उसको हॉट बॉडी बोलेंगे, जिसका टेम्परेचर कम होगा उसको कोल्ड बॉडी बोलेंगे। हॉट बॉडी से टेम्परेचर, हॉट बॉडी से हीट निकल के किस में जाती है, कोल्ड बॉडी में जाती है। इसका मतलब है एक बॉडी जो हॉट बॉडी होगा वो हीट जो है लॉस करता है और जो जिसका टेम्परेचर कम होगा वो हीट गेन करेगा। तो heat loss equal to heat gain, ये प्रिंसिपल होता है कैलोरीमेट्री का। और ये कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी पे बेस्ड ऑन होता है, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी पे ये बेस्ड ऑन होता है। चलिए इस पे क्वेश्चन जो आते हैं वो देखते हैं क्वेश्चन कैसे आए हुए हैं। पहला क्वेश्चन है, एक लिक्विड है जिसका मास एम है, specific heat C is heated to temperature T. तो एक लिक्विड है, पहले तो आप देखें फेज सेम है, इसका भी लिक्विड है और दूसरा भी लिक्विड है, यानी दोनों का फेज अगर सेम है तो आप इसको डायरेक्ट यूज कर सकते हैं। थीटा मिक्सचर का फार्मूला आप लोग डायरेक्ट यूज कर सकते हैं। ये फार्मूला होता है M one C one T one plus M two C two T two divided by M one C one plus M two C two. ये फार्मूला होता है जब क्वेश्चन में फेज सेम हो, क्वेश्चन में सॉलिड सॉलिड हो, लिक्विड लिक्विड हो या वेपर वेपर हो, तो ऐसे अगर कोई मिक्सचर होगा तो हम लोग इसको डायरेक्ट यूज करेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर एक लिक्विड है जिसका मास एम है, स्पेसिफिक हीट क्वेश्चन में सी है, टेम्परेचर टी है। दूसरा मास हमारा एम बाई टू है, स्पेसिफिक हीट यहाँ पर टू सी है, टेम्परेचर टी है। डिवाइड करेंगे M one C one plus M two C two से, तो M C plus M by two into two C. Two से यहाँ टू कैंसिल हो जाएगा, यहाँ टू कैंसिल हो जाएगा, ऊपर आ जाएगा टू एम सी टी, अपान नीचे आ जाएगा two M C. Two M C से टू एम सी कट जाएगा, टी बचेगा। तो हमारे पास क्या बच गया, टी। मिक्सचर का टेम्परेचर क्या रहेगा, तो ऑप्शन हो जाएगा थर्ड। तो अगर क्वेश्चन में डायरेक्ट आपको फार्मूला यूज करना है तो उसमें आपको ये ध्यान रखना है कि अगर फेज सेम होगा तो मिक्सचर का फार्मूला आप डायरेक्ट इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है ना।
चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन। हाँ, अब रीजन असर्शन का क्वेश्चन है। क्वेश्चन है specific heat of a body is always greater than its thermal capacity. Specific heat जिसको हम लोग अगर सी बोलें और थर्मल कैपेसिटी को हम लोग बोलते हैं डेल्टा क्यू बाई एम। तो यहाँ पर बोला गया ऑलवेज ग्रेटर, तो ये स्टेटमेंट गलत है। ऑलवेज ग्रेटर देन नहीं होना चाहिए, ऑलवेज ग्रेटर नहीं होता, ग्रेटर होता लेकिन ऑलवेज ग्रेटर देन नहीं होगा। और स्पेसिफिक हीट अगर हम लोग निकालें तो Q बराबर होता है एम सी डेल्टा टी या डेल्टा थीटा। तो स्पेसिफिक हीट का फार्मूला हो जाएगा delta Q by M into delta theta. ये फार्मूला होता है स्पेसिफिक हीट का, जिसमें से Q बाई M को हम लोग क्या लिखेंगे, Q बाई M को हम लोग थर्मल कैपेसिटी लिखते हैं। तो ये हमारा स्पेसिफिक हीट है, स्पेसिफिक हीट C होता है, और डेल्टा Q बाई M यानी कि डेल्टा Q बाई M को अगर हम लोग देखें तो ये हो जाएगा C इंटू डेल्टा थीटा, है ना, delta Q by delta T. तो ये फार्मूला हो जाएगा M इंटू सी। ये delta Q by delta Q by delta theta ये कराता है हमारा M इंटू सी। इसको बोलते हैं thermal capacity, thermal capacity delta Q by delta theta, ठीक, M इंटू सी। तो यहाँ पर अगर M की वैल्यू वन हो जाएगा तो स्पेसिफिक हीट बराबर हो जाएगा, अगर नहीं तो ये ज़्यादा हो जाएगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन में ऑलवेज लिखा है तो ये गलत हो गया, तो पहला स्टेटमेंट गलत है, असर्शन गलत है। <clears throat> Thermal capacity is required for raising temperature of unit mass of the body. यहाँ पर लिखा है यूनिट मास, यूनिट मास नहीं होना चाहिए, होल मास होना चाहिए, पूरे बॉडी का टेम्परेचर। तो ये गलत है, यूनिट मास नहीं, पूरी बॉडी का मास है, यानी कि whole mass of the body, whole mass of the body through one degree. तो ये रीजन असर्शन दोनों गलत है, ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए अगला देखते हैं। अगला फार्मूला है एक्सपेंशन का है, और चेंज इन लेंथ बराबर होता है initial length into alpha into delta T. जहाँ पर अल्फा को क्या बोले हैं, coefficient of linear expansion, coefficient of linear expansion ये यहाँ पर हम लोग यूज करते हैं अल्फा को। चलो ध्यान से देखो क्वेश्चन इस पे क्या हुए हैं। Volume of a metal sphere increase by point two percent when its temperature is raised by forty degree, coefficient of linear expansion. तो लेंथ अगर लीनियर एक्सपेंशन की बात करें तो लेंथ बराबर हो गया L naught one plus alpha delta theta.
अगर चेंज इन लेंथ की बात की जाए तो चेंज इन लेंथ बराबर होगा L naught alpha delta theta, ठीक है। तो ये फार्मूला हम लोग को यहाँ पर यूज करना है। अब क्वेश्चन में वॉल्यूम दे रखा है भाई, तो इसको बोलते हैं वॉल्यूम एक्सपेंशन। ये तो हमारा लीनियर एक्सपेंशन है, ये फार्मूला हम लोग लीनियर एक्सपेंशन में यूज करते हैं। एक होता है एरियल एक्सपेंशन। तो अगर हम लोग फार्मूले को जरा देखें तो एक्सपेंशन में हम लोगों ने तीन टाइप का एक्सपेंशन पढ़ा, linear expansion, areal expansion, superficial इसी का दूसरा नाम होता है एरियल एक्सपेंशन, और तो तीसरा होता है वॉल्यूम एक्सपेंशन, वॉल्यूम या क्यूबिकल, वॉल्यूम या क्यूबिकल एक्सपेंशन, ठीक है ना। लीनियर एक्सपेंशन में हम लोग लेंथ के फॉर्म में पढ़ेंगे तो delta L, change in length बराबर L naught alpha delta theta होता है। एरियल एक्सपेंशन में टू डायमेंशन एक्सपेंशन होता है, चेंज इन एरिया बराबर A naught beta into delta theta होता है। वॉल्यूम एक्सपेंशन को डेल्टा वी लिखते हैं और ये वी नॉट होता है गामा डेल्टा थीटा के टर्म में। अल्फा बीटा गामा में अगर हम लोग रिलेशन देखें, alpha ratio beta ratio gamma, तो ये आता है one is to two is to three, one is to two is to three के टर्म में आता है, ठीक है ना। यानी कि अगर हम लोग अल्फा बीटा गामा में देखें तो गामा बराबर होता है थ्री अल्फा, बीटा बराबर होता है टू अल्फा, ठीक है ना। तो इसका यूज करना पड़ेगा। तो आप चलो क्वेश्चन अब करते हैं। क्वेश्चन में था वॉल्यूम ऑफ मेटल स्फीयर, तो वॉल्यूम का एक्सपेंशन देखेंगे तो डेल्टा वी बराबर हो गया V naught gamma delta theta. Question में यहाँ पर दे रखा है परसेंटेज इंक्रीज की वैल्यू दे रखी है, तो यहाँ पर अगर हम लोग गामा बराबर लिखें तो change in volume upon initial volume into delta theta लिखेंगे। Change in volume upon initial volume को फ्रैक्शन में लिखा हुआ है तो ये हो गया point two four upon hundred, और टेम्परेचर जो है वो फोर्टी डिग्री है तो डिग्री में ही रखेंगे फोर्टी, ठीक है। गामा को हम लोग थ्री अल्फा लिख सकते हैं, अभी हमने बताया थ्री अल्फा बराबर अगर इसको देखें तो ये जीरो से ऊपर जाके टेन की पावर माइनस टू हो जाएगा, एक जीरो का थ्री हो जाएगा, यानी कि और इसको काट दें तो point zero six, point zero six हो गया, ठीक है ना। तो point zero six into ten की पावर माइनस थ्री, थ्री से इसको काट देंगे तो ये हो गया पॉइंट जीरो टू, अल्फा बराबर हो गया point zero two into ten की पावर माइनस थ्री, यानी जो आंसर आएगा टू इंटू टेन की पावर माइनस फाइव। ऑप्शन यहाँ पर पहला सही हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये हमारा चेंज इन लेंथ का फार्मूला है। चलिए अगला देखते हैं। क्वेश्चन है ए ब्लैक स्मिथ, ये एनसीईआरटी का एग्जाम्पल है, एनसीईआरटी में ये एग्जाम्पल में दे रखा है, सॉल्व एग्जाम्पल है। A blacksmith fix iron ring on the rim of the wooden wheel, a bullock cart, the diameter of the rim and the iron ring. Bullet iron ring का यहाँ पर दे रखा है, यहाँ पर डायमीटर। क्वेश्चन में बताना है what temperature should the ring be heated so as to fit the rim of. तो यहाँ पर अल्फा की वैल्यू नोट कर लेना, ये वैल्यू अल्फा है 1.2 point two into ten की पावर माइनस फाइव। डायमीटर के टर्म में अगर लेंथ को फार्मूला लिखें तो चेंज इन डायमीटर बराबर initial diameter alpha into delta theta. तो चेंज इन लेंथ या चेंज इन डायमीटर कितना है, ये ज़्यादा है ये कम है, इसको घटाओ तो ये वैल्यू आएगा 5.243 माइनस का 5.231 बराबर। इनिशियल वैल्यू क्या होगी, इनिशियल यहाँ इसको हमको गर्म करना है, 5.231 को गर्म करेंगे, अल्फा की वैल्यू 1.2 इंटू टेन की पावर माइनस फाइव रखेंगे और चेंज इन टेम्परेचर यहाँ पर पहले निकालेंगे। सॉल्व करेंगे तो डेल्टा थीटा की ये वैल्यू हमारी जो आएगी, डेल्टा थीटा सॉल्व करने पे जो वैल्यू आ रही है वो 191 डिग्री सेंटीग्रेड आ रही है। डेल्टा थीटा का मतलब हुआ final temperature minus initial temperature बराबर 191 डिग्री सेंटीग्रेड। फाइनल हमको निकालना है क्वेश्चन में, फाइनल टेम्परेचर बराबर 191 प्लस इनिशियल जो टेम्परेचर है क्वेश्चन में 27 है, तो 27 इसमें ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा 218 डिग्री सेंटीग्रेड। तो ऑप्शन इसमें पहला सही हो जाएगा। तो देखिए बहुत कम समय में आपको ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको मिल रही हैं, तो इसका यूज करिए, क्वेश्चन को देखिए, फार्मूले के देखिए, नोट्स बनाइए और उस फार्मूले को लिखिए जो फार्मूले पे क्वेश्चन आपके neet में आए हुए हैं। उस फार्मूले को जब लिख लेंगे और उसको बार-बार रिवाइज करेंगे तो आपको ये फार्मूला याद हो जाएगा, एग्जाम में कम समय लगेगा, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। ठीक है भाई, तो ऐसे बने रहिए और नेक्स्ट फार्मूले में आप लोग को फिर से आना है और उसको अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए आप लोग जुड़े रहिए। Thank you so much.